Rajasthan High Court में अधिवक्ताओं के पैनल की नियुक्ति के बाद उठे विवाद थमने का नाम नहीं ले रहा है। भाजपा अधिवक्ता संघर्ष समिति के सदस्य आज भाजपा कार्यालय पहुंचे और प्रदेश अध्यक्ष मदन राठौड़ से मिलकर अपनी आपत्ति दर्ज कराई। भाजपा सरकार के आने के बाद हाईकोर्ट में एजी और एएजी की नियुक्तियों के साथ साथ निचली अदालतों में भी कुछ सरकारी अधिवक्ताओं की नियुक्ति की गई थी। हालांकि भाजपा से जुड़े अधिवक्ताओं ने इन नियुक्तियों पर नाराजगी जाहिर की है। उनका कहना है कि इन नियुक्तियों में ऐसे कई अधिवक्ताओं को शामिल किया गया है जो भाजपा की विचारधारा के समर्थक भी नहीं हैं। समिति के सदस्यों ने मदन राठौड़ को ज्ञापन सौंपते हुए कहा कि सरकार अगर चाहे तो भाजपा से जुड़े अधिवक्ताओं को नियुक्ति कर सकती है। साथ ही सिविल और क्रिमिनल पैनल में 10-10 अतिरिक्त अधिवक्ताओं की नियुक्ति भी की जा की मांग की है।
भाजपा प्रदेश कार्यालय में इस समय हम खड़े हैं। आपको बता दें कि यहाँ पे कुछ वकील यहाँ पर आए हैं अपनी कुछ मांगों को लेकर और इनमें से कई लोग भाजपा विधि प्रकोष्ठ से भी ताल्लुकात रखते हैं। भाई साहब, आज आप यहाँ पर आए हैं, अध्यक्ष जी से भी मिले, क्या है पूरा मामला?
अभी हमने जो धरने का ऐलान किया हुआ था भाजपा अधिवक्ता संघर्ष समिति की ओर से, अभी सवा ग्यारह बजे हम लोग सब आके मोर्चा हमने लगा लिया था। तभी अंदर से आदरणीय अध्यक्ष साहब ने हमको सात लोगों को अंदर बुलाया वार्ता के लिए और हमने वहाँ पे उनसे वार्ता की। हमने ज्ञापन में भी सारी चीज़ें उनको बता रखी थी कि इस तरह से राजनीतिक नियुक्तियाँ जो हाई कोर्ट में जो सरकारी वकीलों की नियुक्तियाँ हुई हैं वो गैर भाजपा लोगों की हुई है और हमारे भाजपा के जो अधिवक्ता हैं उनको दरकिनार किया है। तो उन्होंने कहा कि हाँ ठीक है, हमने उसकी जांच की है और हमारे भी कुछ समझ में आया है, आप चाहते क्या हैं? हमने कहा भाई जो हमारे जो भाजपा अधिवक्ता के जो जो कार्यकर्ता हैं, जो योग्य एडवोकेट हैं, उनको आप इसमें नियुक्तियां दें। हमने कहा भाई जो आठ डबल ए जी के पद बच रहे हैं उनमें जो सीनियर और योग्य एडवोकेट हैं उनको नियुक्तियां दें और सिविल में दस दस पोस्ट बढ़ाएं और और क्रिमिनल में दस पोस्ट बढ़ाएं। तो उन्होंने कहा ठीक है, आप एक बार जो कानूनी जो पेचीदगियाँ हैं उसके बारे में हमको बताएं कि हम बढ़ा सकते हैं क्या, और हम इसमें सीएमओ के जो वो सहमत हो गए और उन्होंने सीएमओ के सकारात्मक जवाब दिया उन्होंने, और उन्होंने कहा कि आपके आपके संघर्ष समिति में से भी एक एक पदाधिकारी को हम लेंगे और सीएमओ के कोई बड़े अधिकारी होंगे और संगठन से होंगे और फिर हम मिल बैठ के आपका एक सप्ताह में इसका समाधान करेंगे।
लगातार वकीलों के साथ में कुछ ना कुछ समस्या आ ही रही है, भले ही आपस में कहीं पे ये भी देखा गया है कि अगर कांग्रेस समर्थित हैं या बीजेपी समर्थित है तो उनमें भी आपस में एक गतिरोध एक नज़र आ रहा है। क्या इस प्रकार की कोई समस्या?
नहीं नहीं, हमारा विरोध ये था कि भाई कांग्रेस के लोगों को आपने इसमें सेलेक्ट किया है, हम उनका विरोध कर रहे हैं और हम करेंगे। कुछ वामपंथी लोग आगे ऐसे जो गैर भाजपा के लोग आए हैं उनका ही तो हम विरोध कर रहे थे।
तो उनसे आप लोगों को क्या समस्या है?
उनसे समस्या वो हमारी हमारी सीटें खा गए, हमारी सीटें खा गए जो जो हमारे से हमारे से चुनाव में शर्त लगा रहे लगाते थे कि तुम्हारी बीजेपी अगर इतनी सीट लिया है तो हम इतने पैसे देने के लिए तैयार हैं। मतलब वो हमारे को चैलेंज कर रहे थे कि बीजेपी सरकार नहीं बन सकती और हम बीजेपी के लिए जो काम करने वाले हम ये कहते थे कि हम 400 पार आएंगे, 400 पार आएंगे, और वो कह रहे हैं कि अगर 200 भी आ जाए तो हम, हाँ कोई 50 बोल रहा है।
कार्यकर्ता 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 का जो कार्यकर्ता हैं, जिन कार्यकर्ताओं ने जो काम किया, सबने अपना अपना योगदान दिया, अगर वो इस जगह नहीं आए और केवल राजनीतिक नियुक्ति के हिसाब से कोई ऐसे लोग पैराशूट की तरह उतर जाएं तो बड़ा ही पीड़ा होती है।
तो इस तरह से जो लोग जो लोग हमारे
तो आज हमारे जितनी भी अधिवक्ता साथी हैं उन्होंने ये आश्वासन लिया है वहाँ से और उन्होंने कह दिया है, सहमत हो गए हैं वो कि दस पोस्टें तो सिविल में और दस पोस्टें क्रिमिनल में और अभी आठ पोस्टें डबल ए जी की भी बाकी हैं और उन्होंने हमें सात दिन का टाइम दिया। तो हम सौंदर्यमय वातावरण में हमारा हमारी उनसे मीटिंग हुई है और हमें लगता है कि वो हमारी बात मान जाएंगे और हमारा आगे वकीलों का आंदोलन।
एक, एक मामला जोगाराम पटेल जी के बेटे का भी था, वो भी क्या पैराशूट नियुक्ति थी?
हाँ वो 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 एक्चुअल में हमने उसका विरोध किया था तो पार्टी ने उसमें दबाव बनाया तो उसने इस्तीफा दे दिया है।
वो केवल मंत्री
अभी अध्यक्ष जी ने आपको क्या कुछ आश्वासन दिया?
अध्यक्ष जी ने आश्वासन सात दिन का समय दिया है इनको, उचित कर्म से आपका हिसाब किया जाएगा, आपका फैसला कर दिया जाएगा, पार्टी के प्रत्येक कार्यकर्ता को संतुष्ट किया जाएगा और सम्मान दिया जाएगा।
मान लीजिए आपकी मांगे नहीं मानी जाती हैं या उसमें कुछ विलंब,
ऐसा लगा नहीं है। जो हमारे सकारात्मक जो बैठक हुई है, अध्यक्ष जी बहुत अच्छे व्यक्ति हैं, सुलझे हुए हैं, पुराने संगठन के आदमी, संघ प्रचारक हैं, तो ऐसी बात नहीं है कि हमारी बात नहीं मानेंगे। हमारे को पूर्ण आशा है हमारी बात मानी जाएगी।
और नहीं मानते तो सात दिन बाद हम विचार करेंगे, हमारी संघर्ष समिति की मीटिंग होगी, उसमें हम अपनी बात रखेंगे। सभी लोग जो हमसे जुड़े हुए हैं उन सबकी बात रख के और फिर आगे का आंदोलन का तय किया जाएगा।
तो आपने देखा ये अधिवक्ता लोग हैं और इनका साफ तौर पर ये कहना है कि इनकी जो समस्या थी वो इन्होंने अध्यक्ष जी के सामने रख दी है। भाजपा प्रदेश अध्यक्ष मदन राठौड़ ने इनकी सभी समस्याएं सुनी हैं और उनको सात दिन का इनको समय दिया है कि सात दिन के अंदर अंदर आपकी सभी समस्याओं का समाधान हो जाएगा। इन अधिवक्ताओं का कहना है कि अगर सात दिन में हमारी समस्याओं का समाधान नहीं होता है तब फिर आगे के आंदोलन की रूपरेखा तैयार की जाएगी। सहयोगी कैमरामैन अजय के साथ उमंग माथुर, जनता दरबार।